तुम्हें आमार की कोई फायदा नहीं क्योंकि सब यहाँ है नमस्कार दोस्तों मैं अकले स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चेनल EKB मीडिया में एक बार फिर से दोस्तों आज के स्टूडियो में बात करेंगे आम रेबल इस्टार प्रभास की फिल्म साहो के साथ दिनों के टोटल वर्ल्ड वाइट कलेक्शन के बारे में तो चलिए दोस्तों सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा विडियो प्रभास और स्वध्धा कपूर की फिल्म साहो जब सिनामा घरों में रिलीज हुई थी तो फिल्म को रिलीज होते ही पहले दिन क्रिटिक्स की तरफ से काफी नेगेटिव रिवीउस मिले थे और उन नेगेटिव रिवीउस को देखकर लग रहा था कि फिल्म वाके में खराब मोवी है ना तो फिल्म की कहाani अच्छी है, ना तो फिल्म के गाने अच्छे है, और ना ही प्रभास और स्रधा कपुर की जोड़ी इस फिल्म में जम रही है, लेगिन जेसे जेसे लोगों ने इस फिल्म को देखा और पबलिक के रिवियू जब बाहर आए, तब पता चला कि ये फिल् फिल्म की काहनी काफी बढ़िया है वही फिल्म के एक्सन वीएफेक्स सभी सांदार है और लोगों को प्रभास और स्रद्धा कपूर की जोड़ी भी काफी ज़्यादा पसंद आ रही है और इस बात का सबूत यह है दोस्तों कि फिल्म ने शुरुवाती पांस दिनों में ही सि धमाकेदार ओपनिंग लेने में काम्याब रही तो दोस्तों इससे यह बात साबित होती है कि कोई भी फिल्म क्रिटिक्स से बढ़ी होती यानि क्रिटिक्स के बढ़कर आती है पबलिक क्रिटिक्स को फिल्म पसंद आए ना यह बात अलग हो गई लेकिन फिल्म पसंद आना राखिए और ये फिल्म मुझे देखना चीह ये नहीं तो दोस्तों यहाँ audience ने critics को पूरी तरह से गलत साबित कर दिया और हिंदूस्तान की जनता ने साहो फिल्म को पूरी तरह से अपना लिया और प्रभास और स्रद्धा कपूर की फिल्म को पूरी तरह से box office पर एक बड़ी success हासियल करा दी जिया दोस्तो अगर बात करें फिल्म के अब तक के total box office collection के बारे में तो दोस्तो आपको बता दे इस फिल्म का budget तो ये फिल्म इंडिया के अब तक के सबसे बड़ी action film है और इस फिल्म का total budget है 350 करोड रुपे वही अगर बात करें फिल्म के pre-release business के बारे में तो दोस्तो इस वक्त तो फिल्म box office पर बड़े collection कर रही है लेकिन फिल्म ने release होने के पहले भी काफी बड़ा collection कर लिया था जिया दोस्तो आपको बता दे फिल्म के release होने के पहले फिल्म के digital right, music right और satellite right ये सब भी के थे 150 करोड रुपे में वही फिल्म के theatrical rights भी के थे 290 करोड रुपे में यानि कि फिल्म ने box office पर दस्तक देने के पहले ही साड़े 400 करोड तक की कमई कर ली थी लेकिन box office पर release होने के बाद भी फिल्म के collection थमने का नाम नहीं ले रहे जिया दोस्तो अगर बात करें फिल्म के अब तक के total worldwide gross collection के बारे में तो चलो detail में बात करते हैं सभी area के first day से लगा कर आप तक के total collection की दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं net collection की area wise तो फिल्म का जो पहले दिन का इंडिया का net collection था वो था 90 करोड रुपे जिसमें से हिंदी का पहले दिन का collection था 24 करोड 40 लाक रुपे वही तमिल वर्जन का 3 करोड 20 लाक रुपे तो तेलगू वर्जन का 7 करोड 40 लाक रुपे वही मलियालम वर्जन का 1 करोड रुपे दूसरे दिन फिल्म ने ओल इंडिया में नेट कलेक्शन किया था 55 करोड़ 10 लाग रुपे का, जिसमें हिंदी वर्जन का नेट कलेक्शन था 25 करोड़ 20 लाग रुपे, वही तमिल वर्जन का 2 करोड़ 20 लाग रुपे, तो तेलगू वर्जन का 27 करोड़ 10 लाग रुपे, वह तमिल वर्जन का एक करोड़ साहट लाक रुपे तो तेलगू वर्जन का पच्चिस करोड़ तीस लाक रुपे वही मलियालम वर्जन में फिल्म का तीसरे दिन कलेक्शन आया था चालिस लाक रुपे का वही बात करे चोथे दिन के कलेक्षन की तो फिल्म ने, All India में अपने चोथे दिन नेट कलेक्षन किया था 28 करोड 80 लाक रुपे का, जिसमें से हिंदी वरजन का नेट कलेक्षन था 14 करोड 20 लाक रुपे, वही तमिल वरजन का 80 लाक, तो तेलगो वरजन का 13 करोड 20 लाक वही तमिल वर्जन के 40 लाग तो इलगो वर्जन के 6 करोड वही मलियालम वर्जन के 10 लाग रुपे वही दोस्तो फिल्म ने अपने छटे दिन बॉक्स ओफिस पर ओल इंडिया से टोटल नेट कलेक्शन किया था सभी भासाओं में 15 करोड रुपे का इसी के साथ दोस्तो फिल्म का सुरुवाते 6 दिनों का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन हो चुका था 261 करोड रुपे वही इंडिया का ग्रोस कलेक्शन हो चुका था 308 करोड रुपे और फिल्म का 6 दिनों का ओर सिस टोटल कलेक्शन आया था 65 करोड रुपे इसी के साथ दोस्तों फिल्म का सुरुवाती 6 दिनों का टोटल वल्ड वाइट कलेक्शन ग्रोस में हो चुका था 333 करोड रुपे वही अब अगर बात करें साथवे दिन के कलेक्शन की तो दोस्तों फिल्म को साथवे दिन भी box office पर morning वाले वो सोज में लगभग 20-25% की occupancy मिली है वही afternoon वाले सोज में भी फिल्म की occupancy 30% तक गई है तो जो अभी तक की report आ रही है उस हिसाब से ये फिल्म आपने साथवे दिन Indian box office पर net collection कर रही है लगभग 17 करोड रुपे का इसी के साथ दोस्तो इस फिल्म का जो worldwide total gross collection होना है वो हो जाएगा साथ दिनों में 390 करोड रुपे जहां दोस्तो आज तक फिल्म का worldwide gross collection 390 करोड रुपे हो चुका है और कल ये फिल्म worldwide market में 400 करोड का अकड़ा पार कर देगी लेकिन दोस्तो आपको बता दो फिल्म के worldwide theatrical rights जहां 290 करोड रुपे में भी के है तो फिल्म को box office पर clean hit होने के लिए सबी भासाओं में minimum 500 करोड रुपे का gross collection करना होगा तो दोस्तो फिल्म को super hit होने से आप कोई नहीं रोक सकता फिल्म box office पर एक बड़ी blockbuster साबित होके रहेगी वेसे दोस्तो आपको बता दू अगर आपने साहो फिल्म देखी है तो आपको पता होगा कि साहो फिल्म का जो climate से उसे देखते होए लग रहा है कि फिल्म का second part भी बन सकता है दोस्तो जहां साहो के पहले part ने ही box office पर इतनी सांदार कमई कर ली है तो जरा सोचिए कि जब इस फिल्म का part 2 आएगा तो वो फिल्म box office पर क्या कमई करेगी जियां दोस्तो कही न कहीं देखे जाए तो अगर साहो का part 2 आता है तो वो फिल्म worldwide market में कम से कम 800 या 1000 करोड की कमई कर सकती है वेसो दोस्तो आपको क्या लगता है साहो 2 अगर आती है तो उस फिल्म का कलेक्शन कितना हो सकता है अपनी राय हमें कमेंड करके ज़रूर बताए और डेली बोलियूड, होलियूड और साउथ फिल्मों की box office report सबसे पहले देखने के लिए मेरो और आपकी इस चैनल AKB Media को सब्सक्राइब करना ना भूले